नमस्कार, Rekha Panwar's Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम आपके साथ बहुत ही आसान और क्रिस्पी नाश्ते की रेसिपी शेयर करने वाले हैं, जिसे आप घर पर रखे हुए सामान से बना करके कई दिनों तक एंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इस नाश्ते को बनाने के लिए हमने यहाँ पर ये एक कप बेसन लिया है, इसे हम एक बाउल में डाल देते हैं। इसी के साथ हम इसमें एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे। साथ ही नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार। इसके बाद हमने यहाँ पर आधी छोटी चम्मच ये भुना हुआ जीरा पाउडर लिया है। अब हम इन सभी को अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हमने यहाँ पर ये एक कप पानी लिया है, पानी को हम इसमें डाल देंगे और धीरे-धीरे इसे मिक्स कर लेंगे। बस ये ध्यान रखना है कि इसमें गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए। पानी में बेसन को अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसके बाद हम इसमें ये आधा कप पानी और मिला लेंगे। तो हमने टोटल यहाँ पर एक कप बेसन में डेढ़ कप पानी डाला है। मेज़रमेंट के लिए आप यहाँ पर कोई भी कप या कटोरी सेट कर लीजिए। तो देखिए इस तरीके से ये घोल बनकर तैयार हो गया है। लास्ट में हम इसमें थोड़ी सी धनिया पत्ती डाल देंगे। अब गैस पर कोई भी एक पैन या कढ़ाई चढ़ा दीजिए और इसमें लगभग एक टेबल स्पून ऑयल डाल दीजिए। ऑयल बहुत ज़्यादा हमें नहीं डालना है और चारों तरफ इसे फैला करके ऑयल को गर्म होने देंगे। इसके बाद हम इसमें हींग डाल देंगे थोड़ी सी और ये घोल जो हमने तैयार करके रखा है इसे एक बार अच्छे से मिला करके और पैन में डाल देंगे। गैस की आंच हम बिल्कुल धीमी ही रखेंगे और धीमी आंच पर लगातार इसे चलाते हुए पका लेंगे। तेज़ आंच पर पकाने से मुंह पर इसके छींटे आ सकते हैं, इसलिए इस बात का ध्यान रखिए। तो धीमे आंच पर इसे पकाते हुए लगभग हमें चार से पाँच मिनट लगेंगे, लेकिन इसे लगातार चलाते रहना है वरना इसमें गुठलियाँ पड़ सकती हैं। तो ये देखिए बेसन अच्छे से गाढ़ा हो गया है। तो अब हम गैस बंद कर देते हैं और इसी तरीके से इसे थोड़ा ठंडा होने देते हैं। जब तक बेसन ठंडा हो रहा है तब तक हमने यहाँ पर एक कप सूजी ली है। सूजी आप बारीक या मोटी कोई भी ले सकते हैं क्योंकि हम इसे मिक्सी जार में पीसने वाले हैं। तो ये देखिए सूजी का भी हमने पाउडर तैयार कर लिया है। आप देख सकते हैं कि बिल्कुल फाइन पाउडर हमने इसका तैयार किया है। इधर लगभग पाँच मिनट हुए हैं और बेसन भी अच्छे से ठंडा हो गया है। तो हम इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं। अब हम इसमें ये पीसी हुई सूजी डाल करके इसका डो लगा लेंगे। बेसन को अच्छे से ठंडा होने के बाद ही आप इसका डो लगाएं। तो ज़रूरत के हिसाब से थोड़ी-थोड़ी सूजी डालते जाएंगे, लेकिन हम इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं डालेंगे और पूड़ी की तरह इसका डो तैयार कर लेंगे। तो ये लीजिए हमने एक कप सूजी डाल करके इसका डो लगाकर तैयार कर लिया है। यदि आपको लगे कि आपका डो गीला है तो आप इसमें थोड़ी सी सूजी और मिला दीजिए। अब हम इसमें थोड़ा सा ऑयल लगा करके आटे को एक बार फिर से अच्छे से चिकना कर लेंगे।
इसके बाद हम इसमें से एक छोटा सा हिस्सा लेकर के इसे अच्छे से चिकना कर लेंगे ताकि इसमें कोई क्रैक्स नहीं रहे और इसकी एक लोई बना लेंगे। इसके बाद हम इसे सूखे आटे से लपेट करके और इसे बेल लेते हैं। सूखे आटे की बजाय आप यहाँ पर ऑयल लगाकर भी इसे बेल सकते हैं। तो ये देखिए हमने इसे एक रोटी की तरह बेल लिया है और आप देख सकते हैं कि बहुत ज़्यादा हमने इसे पतला नहीं रखा है, हल्का सा हमने इसे मोटा ही रखा है क्योंकि हम इसे कट करने वाले हैं। तो यहाँ कटर की हेल्प से मैं इसकी पतली पतली सी पहले स्ट्रिप कट कर लेती हूँ। साइज़ आप अपने हिसाब से इसकी छोटी या बड़ी रख सकते हैं। इसके बाद हम इसे थोड़ा सा मोड़ करके और डायमंड शेप दे देते हैं। आप अपनी पसंद से इसे और भी कोई शेप दे सकते हैं। तो ये लीजिए छोटे छोटे से और सुंदर सुंदर से हमारे डायमंड्स बनकर रेडी हो गए हैं। बच्चों को डायमंड्स शेप काफ़ी पसंद भी होता है। तो हमने यहाँ पर कुछ डायमंड्स बना करके रेडी कर लिए हैं। आप देख सकते हैं कि हमने इसे बहुत ज़्यादा पतला या बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखा है। तो चलिए पहले अब हम इन्हें फ्राई कर लेते हैं। फ्राई करने के लिए हमने कढ़ाई में पहले ही तेल गर्म होने के लिए रख दिया था और तेल हल्का सा गर्म हो गया है। इसके लिए बहुत ज़्यादा गर्म तेल की ज़रूरत नहीं है। तो एक एक करके और ये कुछ डायमंड्स हम इसमें डाल देंगे और इन्हें पहले मीडियम लो फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे। कलछी की हेल्प से इस तरीके से इन्हें दबाते रहेंगे बीच बीच में ताकि ये अच्छे से फूल जाएंगे। कुछ देर इसी तरीके से उलट पुलट करने के बाद हम गैस की आंच थोड़ी सी बढ़ा देंगे, यानी कि मीडियम फ्लेम कर लेंगे और इनका कलर हल्का सा चेंज होने तक हम इन्हें फ्राई कर लेंगे। तो देखिए कुछ ही देर हुई है और इनका कलर चेंज हो गया है। तो अब हम इन्हें निकाल लेते हैं। देखिए कितने सुंदर और कितने क्रिस्पी डायमंड्स बने हैं। इसकी आवाज़ से आपको समझ में आ रहा होगा और कितने अच्छे से फूले भी हैं। तो इसी तरीके से हम सभी को फ्राई कर लेंगे। तो पहले जब आप फ्राई करने के लिए डालें उस समय आप गैस की आंच थोड़ी धीमी कर लीजिए और इस तरीके से कलछी की हेल्प से उलट पुलट करते हुए फ्राई करेंगे तो सारे ही डायमंड्स आपके अच्छे से फूल जाएंगे। और थोड़ी देर बाद आप गैस की आंच तेज़ कर लीजिए। तो लीजिए ये भी फ्राई होकर तैयार हो गए हैं। इन्हें फ्राई होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है और ये बहुत ज़्यादा ऑयली भी नहीं है। तो इसे बना करके आप 15 से 20 दिन तक रख सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। हल्की फुल्की भूख होने पर या चाय के साथ आप इन्हें इंजॉय कीजिए। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगेंगे, दिखने में आपको जितने ये सुंदर लग रहे हैं। तो देखिए इसकी आवाज़ से आपको समझ में आ रहा होगा कि कितना क्रिस्पी बना है। तो आप भी जल्दी से इस रेसिपी को ट्राई कीजिए और यदि मेरी रेसिपी आपको पसंद आती है तो प्लीज़ आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए। Thank you.